जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं adhyayan kendra और इस वीडियो के माध्यम से अभी हम पढ़ रहे हैं भारतीय संविधान Lucent gk बुक का। ये इसका तीसरा वीडियो होगा जिसमें हम पांचवा एक्सरसाइज पढ़ रहे हैं, भारतीय संविधान की अनुसूचियां। बहुत सारे कमेंट ये आ रहे हैं कि आप वीडियो कम बना रहे हैं सर। देखो वीडियो अधिक नहीं बन रहा क्योंकि मुझे अभी काफ़ी अधिक सर्दी हो गया है, अधिक बोलता हूँ ना तो खांसी काफ़ी अधिक होना शुरू हो जाता है। तो जितना हो पा रहा है मैं उतना कर रहा हूँ। और कई सारे नेगेटिव कमेंट भी आजकल आ रहे हैं कि सर आप बहुत कमा रहे हैं ये वो। ntpc पहले आप लोग एग्जाम दे दो, फिर मैं दिखाऊंगा कि मेरी इनकम क्या आ रही है, तब यकीन हो जाएगा कि ये कमाई के पर्पज़ से चल रहा है कि बस वैसे ही चल रहा है। ये भी जानना जरूरी है। ओके, पहले ntpc एग्जाम दे लेते हैं। तो अनुसूची में जो भी है उसको ध्यान से देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आपको वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं मिल रहा है तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, साथ ही इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लीजिएगा, मेरे से बात हो पाएगी। ओके, तो यहाँ पे प्रथम अनुसूची जो है वो है, इसमें भारतीय संघ के घटक राज्य उनतीस राज्य व संघ शासित प्रदेश सात क्षेत्रों का उल्लेख है। पर वर्तमान में अब क्या हो गया होगा, अट्ठाईस राज्य और नौ केंद्र शासित प्रदेश का उल्लेख किया गया है। संविधान के 69वें संशोधन के द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का दर्जा दिया गया। काफी इंपॉर्टेंट है। दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी का दर्जा दिया गया किस संविधान संशोधन के द्वारा? उनहत्तरवा उनहत्तरवा सिक्सटी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के द्वारा। इसको भी थोड़ा सही कर लीजिएगा। ट्वेंटी नाइन स्टेट तो सही है, पर नौ केंद्र शासित प्रदेश हो गया था जम्मू कश्मीर लद्दाख, फिर दमन एंड दीव को मिला लिया गया, तो वर्तमान में आठ केंद्र शासित प्रदेश है। हो सकता है आगामी एग्जाम में पूछ दे, इंश्योर रहिएगा। अट्ठाईस राज्य है और आठ केंद्र शासित प्रदेश है। क्लियर हो गया होगा। उनहत्तरवां संविधान संशोधन का संबंध किससे है? तो इसके अंतर्गत दिल्ली को राज्य राजधानी घोषित कर दिया गया। द्वितीय अनुसूची, इसमें भारतीय राज्य व्यवस्था के विभिन्न पदाधिकारियों जैसे कि राष्ट्रपति, राज्यपाल, लोकसभा के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, राज्यसभा के सभापति एवं उपसभापति, विधानसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष, विधान परिषद के सभापति और उपसभापति, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश या उच्च न्यायालय के न्यायाधीश और भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को प्राप्त होने वाले वेतन एवं भत्ते और पेंशन संबंधी उल्लेख है। मतलब अगर सिंपल भाषाओं में कहें तो इसमें पदाधिकारियों के वेतन, भत्ते और पेंशन के बारे में दिया गया है। अनुसूची दो क्या है? तो इसमें पदाधिकारियों के वेतन, भत्ते और पेंशन के बारे में दिया गया है। क्लियर। तृतीय अनुसूची, इसमें विभिन्न पदाधिकारियों के पद ग्रहण के समय ली जाने वाली शपथ, मतलब पहले क्या हो गया कि वेतन भत्ता का बात हो गया, अब उसको क्या करेगा, शपथ दिलवाएगा। तो तृतीय अनुसूची क्या है, पदाधिकारियों को शपथ दिलाएगा, जिसे मंत्री है, उच्च न्यायालय है, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश है, जो भी इस पोस्ट पे है, जिसको भी शपथ दिलाया जाता है।
वो तृतीय अनुसूची में है। चौथी अनुसूची में है कि इसमें राज्यों और संघीय क्षेत्रों मतलब केंद्रीय क्षेत्रों की राज्यसभा में प्रतिनिधित्व का विवरण कर देना, मतलब यहाँ पे सीटों का बंटवारा किया गया है मेनली, ठीक ना। पांचवी अनुसूची, इसमें विभिन्न अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजाति के प्रशासन और नियंत्रण के बारे में दिया गया है। आपको रफली ये याद करना है, पांचवी अनुसूची का संबंध अनुसूचित जाति और जनजाति के प्रशासन को नियंत्रण करने के बारे में दिया गया है। छठी अनुसूची, इसमें असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम राज्यों के जनजाति क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में प्रावधान है। छठी अनुसूची में जो नॉर्थ ईस्ट स्टेट है, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, इस सब के जनजाति क्षेत्रों में प्रशासन के बारे में दिया गया है। याद रखिएगा, पांचवी अनुसूची में जो पूरा है, पूरे देश का अनुसूचित जाति और जनजाति है, उसके प्रशासन और निरीक्षण के बारे में दिया गया है। लेकिन छठी अनुसूची में जो कुछ सर्टेन स्टेट है, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम, इसके जनजाति क्षेत्रों के बारे में दिया गया है। क्लियर। सातवीं अनुसूची, इसमें केंद्र और राज्य के बीच शक्तियों का बंटवारा है। मैंने चार में क्या कहा था, सीटों का बंटवारा है, यहाँ पे शक्तियों का बंटवारा कर दिया गया है। तथा इसी अनुसूची में सरकार द्वारा शुल्क एवं कर लगाए लगाने के अधिकारों का उल्लेख है। इसके अंतर्गत तीन सूचियां हैं, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। काफी इंपॉर्टेंट है सातवीं सूची, आपको याद रखना है सातवीं सूची का संबंध किससे है, तो इसमें सूची का बंटवारा है। सातवीं सूची का संबंध सूची का बंटवारा, सातवीं अनुसूची सूची का बंटवारा। सूची तीन है, एक तो हो गया स्टेट लिस्ट, सेंट्रल लिस्ट और दूसरा होता है कंकरेंट मतलब समवर्ती सूची। एक यहाँ पे इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, railway जो है, इंडियन railway, वो किसका है, संघ सूची का विषय है। लेकिन railway पुलिस फोर्स जो होता है ना, आरपीएफ, वो किसका सब्जेक्ट है, राज्य सूची का सब्जेक्ट। अच्छा, कमेंट बॉक्स में आपको एक आंसर बताना होगा। अब आरपीएफ का नाम चेंज कर दिया गया है, ठीक ना, उसका नया नाम क्या है ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना, थोड़ा गूगल कर लो, समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पे तीन सूची अलग अलग दिया गया है। पहला है संघ सूची, इस सूची में दिए गए विषय पर केंद्र सरकार कानून बनाता है। संविधान के लागू होने के समय इसमें संतानवे विषय था। ओके, वर्तमान में अभी एक सौ से अधिक हो गया है। संघ सूची के कुछ, मतलब एक आइडिया रखो कि सौ के आसपास है, ठीक ना, सौ से अधिक है हालांकि। अब संघ सूची के कुछ महत्वपूर्ण विषय है देश की प्रतिरक्षा, विदेशी मामले, युद्ध एवं शांति, रेल, डाक तार, मुद्रा बैंकिंग, परमाणु शक्ति, ये सब क्या है, संघ सूची का विषय है। आगे दिया गया है राज्य सूची।
इस सूची में दिए गए विषय पर राज्य सरकार कानून बनाता है। राष्ट्रीय हित से संबंधित होने पर केंद्र सरकार भी कानून बना सकता है। संविधान के लागू होने के समय इसके अंतर्गत छियासठ विषय थे। राज्य सूची में छियासठ विषय था पहले, वर्तमान में क्या है, इकसठ विषय है। राज्य सूची में शामिल हुए विषय शांति और व्यवस्था, पुलिस। देखो एक बात का मीन्स रखो, जो भी पुलिस है, चाहे वो railway पुलिस हो या जो भी पुलिस हो, वो स्टेट का हो गया, तो आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। जेल, स्थानीय शासन, कृषि, जन जन स्वास्थ्य, राज्य के अंदर होने वाला व्यापार, न्याय विभाग या फिर भूमि से रिलेटेड जो भी है, मेला कर, ये जो भी है, वो सब राज्य सूची के अंतर्गत आता है। आगे है समवर्ती सूची, मतलब जो दोनों में है समवर्ती सूची। इसमें वर्तमान में 52 सब्जेक्ट आता है समवर्ती सूची में। इसके अंतर्गत दिए गए विषय पर केंद्र और राज्य दोनों सरकार कानून बना सकता है, परंतु कानून के विषय समान होने पर केंद्र सरकार द्वारा बनाया गया कानून ही मान्य होगा। इसको थोड़ा ध्यान रखना, अच्छे एग्जाम में आपको कथन स्टेटमेंट करके ये पूछ सकता है। इस सेंटेंस को फिर से रिपीट करते हैं। कानून के विषय समान होने पर केंद्र सरकार द्वारा बनाया गया कानून ही मान्य होगा। राज्य सरकार द्वारा बनाया गया कानून केंद्र सरकार के साथ बनने वाले कानून को समाप्त हो जाता है। मतलब जहाँ पे राज्य का कोई कानून है और केंद्र अपना कानून बना दिया तो राज्य का कानून वहाँ क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। सिंपल शब्दों में ये कह सकते हैं कि समवर्ती सूची में जो कानून है वहाँ पे केंद्र सरकार का पावर अधिक है। ओके, संविधान के लागू होने के समय समवर्ती सूची की संख्या कितनी थी? सैंतालीस थी, वर्तमान में बावन है। कौन कौन से? दीवानी और फौजदारी, कानून एवं प्रक्रिया, विवाह तथा तलाक, शिक्षा, आर्थिक नियोजन, बिजली, समाचार पत्र, श्रमिक संघ, वन, ये सब क्या हो गया है, समवर्ती सूची में आता है। याद रखिएगा बिजली जो है, अब राइट टू बिजली, बिजली का भी अधिकार की बात की जा रही है, तो आगामी टाइम में जैसे शिक्षा का अधिकार एक कानून मतलब हमारा मौलिक अधिकार हो गया है, तो हो सकता है बिजली का अधिकार भी आने वाले टाइम में, क्योंकि जिस प्रकार शिक्षा काफ़ी ज़रूरी है ना, तो उसी प्रकार बिजली भी काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि शिक्षा कब मिलेगा, आजकल तो पूरा मॉडर्न है, TECHNICAL मीन्स शिक्षा मिल रहा है सबको, आप लोग भी पढ़ रहे हो, अगर बिजली ही चली जाए तो कैसे शिक्षा लोगे। तो मोदी जी ने हालांकि चौदह दिसंबर को जो एक मीटिंग हुआ था ना, उस दिन ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाया जाता है, उस दिन उन्होंने कहा कि बिजली को मनाया जाएगा, ये राइट टू इलेक्ट्रिसिटी की बात कही है। देखो अब कितना हद तक ये सही हो पाता है। अब यहाँ पे नोट दिया गया है, समवर्ती सूची का प्रावधान जम्मू कश्मीर राज्य के संबंध में नहीं है। समवर्ती सूची हालांकि अब ये गलत हो जाएगा, जम्मू कश्मीर के बारे में भी सही है, क्योंकि जम्मू कश्मीर को 370 आर्टिकल जो था अलग प्रोविजन देता था, अब वो हट गया है।
अब आगे आठवीं अनुसूची काफी इंपॉर्टेंट है, सारे अनुसूची आपको याद होनी चाहिए, कम से कम ये याद होना चाहिए कि इसमें यह किससे रिलेटेड है। ओके, तो आठवीं अनुसूची का संबंध किससे है? तो इसमें 22 क्षेत्रीय भाषाओं का उल्लेख है। इसमें पूरा लाइन पढ़ते हैं, इसमें भारत की 22 भाषाओं का उल्लेख किया गया है। मूल रूप से आठवीं अनुसूची में 14 भाषाएं थी। जहां भी मूल रूप लिखा गया है मतलब प्रारंभिक टाइम में जब संविधान बना हुआ था, मतलब 26 जनवरी 1950 जिस दिन संविधान लागू हुआ था, उससे पहले जो चीज़ उसमें इंडल्ज हो गया वो हो गया मूल संविधान, ठीक ना। तो उसमें 14 भाषाएं थी। उन्नीस सौ सड़सठ में 21वां संविधान संशोधन होता है और जिसमें सिंधु को, सिंधी भाषा को जोड़ा गया। उन्नीस सौ बिरानवे में इकहत्तरवां संविधान संशोधन होता है जिसमें कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली को जोड़ा गया। 2003 में बिरानवा संविधान संशोधन, जो कि भाषा के रिगार्डिंग लेटेस्ट जो संविधान संशोधन है वो बिरानवा संविधान संशोधन 2003 में हुआ था, जिसमें मैथिली, संथाली, डोगरी और बोडो को आठवीं अनुसूची में जोड़ दिया गया। वर्तमान में कितने हैं? 22। याद रखिएगा, इंग्लिश, भोजपुरी ये सब जो है आठवीं अनुसूची में नहीं है, क्योंकि इंग्लिश और भोजपुरी दोनों थोड़ा पॉपुलर लैंग्वेज है पर संविधान में नहीं है, तो इसके रिगार्डिंग कई सारे प्रश्न बन जाते हैं। संस्कृत है या नहीं है? संस्कृत है, आठवीं अनुसूची में संस्कृत ऑलरेडी ऐड है। अब है नौवीं अनुसूची। भारत में यह अनुसूची प्रथम संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी के द्वारा जोड़ा गया। इसके अंतर्गत राज्य द्वारा संपत्ति के अधिग्रहण की विधियों का उल्लेख किया गया है। इस सूची में सम्मिलित विषयों को न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती। वर्तमान में इस अनुसूची में दो सौ चौरासी अधिनियम है। नौवीं अनुसूची में कितने अधिनियम है? दो सौ चौरासी अधिनियम है। और साथ ही पहला संविधान संशोधन जो है वो किससे संबंधित है? तो वो नौवीं अनुसूची में ही संशोधन किया गया था, जो कि उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। अब यहाँ पे नोट में दिया गया है कि अब तक यह मान्यता था कि संविधान की नौवीं अनुसूची में सम्मिलित कानून की न्यायिक समीक्षा नहीं की जा सकती। ग्यारह जनवरी 2007 ईस्वी के संविधान पीठ के एक निर्णय द्वारा यह सत्यापित किया गया कि नौवीं अनुसूची में सम्मिलित किसी भी कानून को इस आधार पर चुनौती दी जा सकती है कि वह मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करता है तथा उच्चतम न्यायालय इस कानून की समीक्षा कर सकता है। ओके, क्योंकि मौलिक अधिकार का जो उल्लंघन, उल्लंघन करेगा वो क्या करेगा, मतलब कानून के समक्ष उसको लाया जा सकेगा। अब है दसवीं अनुसूची। दसवीं अनुसूची में दल बदल कानून है। दल बदल आपको याद रखना है, जब भी दसवीं अनुसूची कोई बोले आपके दिमाग में आना चाहिए दल बदल। ओके, यह संविधान में बावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी के द्वारा जोड़ा गया था। इसमें दल बदल से संबंधित प्रावधानों का उल्लेख है। दल बदल।
ग्यारहवां अनुसूची, यह मतलब यह अनुसूची संविधान के तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा जोड़ा गया है। इसमें पंचायती राज संस्थापकों का कार्य करना है। इसमें उनतीस विषय प्रदान किए गए हैं। आपको याद रखना है ग्यारहवीं अनुसूची का संबंध किससे है? पंचायती राज से है। इसमें कितने विषय दिए गए हैं? तो उनतीस। और कौन सा संविधान संशोधन है? तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे। आगे बारहवीं अनुसूची, सबसे लास्ट अनुसूची है बारहवीं। ये चौहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे में ही जोड़ा गया था, जिसमें स्थानीय स्वशासन की बात की गई है। स्थानीय स्वशासन, नगर पालिका जिसको कहते हैं, नगर पालिका की बात की गई है, स्थानीय स्वशासन की बात की गई है, जिसमें अठारह विषय प्रदान किए गए हैं। अब हमारा छठा एक्सरसाइज है देसी रियासत का भारत में विलय। देसी रियासत का भारत में विलय। रियासतों को भारत में सम्मिलित करने के लिए सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में रियासती मंत्रालय बनाया गया था। रियासती मंत्रालय किसके मतलब नेतृत्व में बनाया गया था? सरदार वल्लभ भाई पटेल, जिसकी प्रतिमा है एक सौ बेरासी मीटर ऊंची प्रतिमा है और ये दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा है, तो याद रखिएगा। जूनागढ़ जूनागढ़ रियासत को जनमत संग्रह के आधार पर हैदराबाद की रियासत को पुलिस कार्रवाई के माध्यम से और जम्मू कश्मीर रियासत को विलय पत्र पर हस्ताक्षर के द्वारा भारत में मिलाया गया था। देशी रियासतों को भारतीय संघ का अंग बनाने में सरदार वल्लभ भाई पटेल एवं बीपी मेनन ने सबसे महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। किस किसने? सरदार वल्लभ भाई पटेल और बीपी मेनन, बीपी मेनन और सरदार वल्लभ भाई पटेल। आगे जो सातवां एक्सरसाइज है, संघ और उसका राज्य क्षेत्र। संघ और उसका राज्य क्षेत्र। देखो सारे एक्सरसाइज इंपॉर्टेंट है और मैं कोशिश करता हूं कि आपके ntpc एग्जाम से पहले इसको कंप्लीट कर दूं, तो ध्यान से देखिएगा। और साथ ही अगर सेशन अच्छा लग रहा हो तो अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कीजिए, ओके, ताकि अधिक लोगों तक पहुंच पाए। भारत राज्यों का संघ है। भारत क्या है? राज्यों का संघ है, जिसमें संप्रति अट्ठाईस राज्य, फिर ये गलत है यहाँ पे कित-, चलो अट्ठाईस राज्य तो सही है अपना, और केंद्र शासित प्रदेश अब कितने हैं? आठ है। अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश। अनुच्छेद एक क्या कहता है कि भारत अर्थात इंडिया जो है राज्यों का संघ है, यूनियन ऑफ स्टेट है, राज्यों का संघ। राज्य और उसके राज्य क्षेत्र वे होंगे जो पहली अनुसूची में विनिर्दिष्ट है। भारत के राज्य क्षेत्र में अर्जित किए गए अन्य राज्य क्षेत्र समाविष्ट होंगे। अनुच्छेद दो कहता है कि भारत की संसद को विधि द्वारा ऐसे निबंधनों और शर्तों पर जो एक ठीक समझे संघ में नए राज्य का प्रवेश या उसकी स्थापना की शक्ति प्रदान की गई है। फिर से रिपीट करेंगे इसको हम अनुच्छेद दो को कि भारत की संसद को विधि द्वारा ऐसे निबंधनों और शर्तों पर जो वह ठीक समझे। संघ में नए राज्य का प्रवेश या उसकी स्थापना की शक्ति प्रदान की गई है। नए राज्य के प्रवेश से मतलब है कि नए राज्य का गठन भी कर सकता है या दूसरे देश से अगर नया राज्य कोई सी अपने में मिलाएगा तो उसका भी बात किया गया है अनुच्छेद दो के अंतर्गत। अनुच्छेद तीन में है नए राज्यों के निर्माण और वर्तमान राज्यों के क्षेत्र और सीमाओं या नामों में परिवर्तन संसद विधि द्वारा कर सकती है। ये काफी इंपॉर्टेंट है। अनुच्छेद तीन तो इंपॉर्टेंट है ही, पर ये लाइन जो है ना वो इंपॉर्टेंट है कि राज्य का जो नाम चेंज करेगा ना वो कौन करेगा, संसद विधि के द्वारा करेगा, संसद का नियम करेगा, संसद नाम चेंज करेगा। राज्य का जो नया बाउंड्री होता है या फिर जो नया स्टेट बनेगा उसमें कौन करेगा, संसद करेगा। भारतीय संविधान के भाग यहाँ पे दिए गए हैं, काफ़ी अच्छे से पढ़ो, याद हो जाए ताकि, क्योंकि एक बार अगर ये याद हो गया ना तो आप आसानी से थोड़ा एलिमिनेट करके क्वेश्चन को बना पाओगे। तो संघ और राज्य क्षेत्र के बारे में दिया गया अनुच्छेद एक से चार तक, इसको मैं बार बार रिपीट करूंगा। अनुच्छेद एक से लेकर चार तक क्या है कि संघ और उसका राज्य क्षेत्र से संबंधित कानून। अनुच्छेद एक से चार तक क्या है, संघ और उसका राज्य क्षेत्र। पाँच से लेकर ग्यारह के बारे में नागरिकता के बारे में दिया गया, सिटीजनशिप के बारे में अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक। अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक क्या दिया गया है, नागरिकता के बारे में। नागरिकता के बारे में अनुच्छेद पाँच से ग्यारह, पाँच से ग्यारह, फिर ग्यारह, फिर बारह से पैंतीस तो क्या है, मौलिक अधिकार है, फंडामेंटल राइट है। बारह से पैंतीस क्या है, मौलिक अधिकार है। नीति निर्देशक तत्व, नीति निर्देशक तत्व ये कहाँ से लिया गया है, ये प्रश्न पूछ दिया था अभी बिहार SSC का जो मेंस हुआ था ना, बिहार SSC मेंस, उसमें पूछ दिया गया था। छत्तीस से इक्यावन तक है, ये आयरलैंड से लिया गया, ये पूछा गया था कि कहाँ से लिया गया। नीति निर्देशक तत्व छत्तीस से इक्यावन तक है। मूल कर्तव्य, मूल कर्तव्य इक्यावन के कौम है, रसिया से लिया गया है, रसिया, फेडरल रसिया। संघ, संघ के बारे में मिलेगा आपको बावन से लेकर एक सौ इक्यावन तक। संघ के बारे में, केंद्र के बारे में इक्यावन, सॉरी बावन से लेकर एक सौ इक्यावन, बावन से लेकर एक सौ इक्यावन। राज्य के बारे में एक सौ बावन से लेकर दो सौ सैंतीस, एक सौ बावन से लेकर दो सौ सैंतीस। पहली अनुसूची के भाग ख के राज्य दो सौ अड़तीस में है। संघ राज्य क्षेत्र मतलब यूनियन टेरिटरी जिसे कहते हैं वो दो सौ उनचालीस से लेकर बयालीस तक है, दो सौ उनचालीस से लेकर बयालीस तक है। पंचायत के बारे में दो सौ तैंतालीस और उसका क से लेकर नौ तक, दो सौ तैंतालीस किससे संबंधित है, पंचायत से। नगर पालिका दो सौ तैंतालीस का तो से लेकर य यक्ष तक है। सहकारी समिति य ज से लेकर य नौ तक है, दो सौ तैंतालीस ही है ये सारा, ठीक ना। अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए दो सौ चौवालीस का क है, दो सौ चौवालीस और दो सौ चौवालीस का क। संघ और राज्यों के बीच संबंध यह है दो सौ पैंतालीस से दो सौ दो सौ पैंतालीस से दो सौ तिरसठ। वित्त संपत्ति संविदाएं और वाद दो सौ चौंसठ से दो सौ चौंसठ से तीन सौ का क, दो सौ चौंसठ से तीन सौ का क। वित्त संपत्ति संविदाएं। भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार वाणिज्य एवं समागम है तीन सौ एक से तीन सौ सात, तीन सौ एक से तीन सौ सात। संघ एवं राज्य के अधीन सेवाएं तीन सौ आठ से लेकर तीन सौ तेईस। मैं इसका स्क्रीनशॉट जो है ना, ये जो लिस्ट है उसका मैं टेलीग्राम ग्रुप पे सेंड कर दूंगा, तो उसको भी देख लीजिएगा एक बार, इसे रिवाइज कर लीजिएगा जोर से थोड़ा पढ़ के, पढ़ रहा हूँ ना अभी वैसे ही। अधिकरण तीन सौ तेईस से लेकर तीन सौ तेईस ख तक। निर्वाचन के बारे में दिया गया है तीन सौ चौबीस से लेकर तीन सौ उनतीस निर्वाचन। कुछ वर्गों के संबंध में विषय उपबंध तीन सौ तीस से तीन सौ बयालीस। राज्य भाषा तीन सौ तैंतालीस में मेन है कि हिंदी हमारी राज्य भाषा है, पर राज्य भाषा के बारे में तीन सौ तैंतालीस से लेकर तीन सौ इक्यावन तक। आपात उपबंध तीन सौ बावन से तीन सौ साठ, आपात उपबंध तीन सौ बावन से तीन सौ साठ। प्रकीर्णन तीन सौ इकसठ से लेकर तीन सौ सड़सठ। संविधान संशोधन तीन सौ अड़सठ में दिया गया, काफी इंपोर्टेंट है, संविधान संशोधन तीन सौ अड़सठ में दिया गया है। अस्थायी संक्रमणकालीन और विशेष उपबंध यह तीन सौ उनहत्तर से लेकर तीन सौ बिरानवे तक। संक्षिप्त नाम प्रारंभ हिंदी की प्राधिकृत पाठ और निरसन तीन सौ तिरानवे से लेकर तीन सौ पंचानवे तक। अब आगे जो हमारा एक्सरसाइज है वो है राज्य का पुनर्गठन, तो इसको भी हम इसी वीडियो में कंप्लीट करेंगे। वीडियो का आप ध्यान से देखना है, एक बार में अगर पूरा नहीं देख पा रहे हो तो अभी आधा देख लो, फिर अगले टाइम में आधा देख लेना, पर पूरा ध्यान से देखना, तभी एग्जाम में आपको हेल्प करेगा। राज्य का पुनर्गठन, भाषा के आधार पर राज्य का पुनर्गठन उचित है या नहीं, इसकी जांच के लिए संविधान सभा के अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद ने इलाहाबाद उच्च न्यायालय के अवकाश प्राप्त न्यायाधीश एस के धर की अध्यक्षता में चार स्तरीय चार संसदीय आयोग की नियुक्ति की। इस आयोग ने भाषा के आधार पर राज्य के पुनर्गठन का विरोध किया और प्रशासनिक सुविधा के आधार पर राज्यों के पुनर्गठन का समर्थन किया। मतलब समझ रहे हो, पहला जो एक सम्मेलन बना था उसमें कहा गया था कि राज्य के आधार, भाषा के आधार पर अगर राज्य बनाते हो ना तो ये गलत है, ये गलत है। कभी मैं अच्छे से डिटेल में बताऊंगा, थोड़ा ब्रीफली बता देता हूँ क्यों गलत है। अगर आप भाषा के आधार पर, कास्ट के आधार पर अगर भेदभाव करके स्टेट बनाते हो ना, तो आज ना कल ये आप फिक्स कर देते हो कि कल वो भाषा के आधार पर वो बोलेगा कि हमें एक अलग देश भी घोषित कर दो, क्योंकि वे दूसरे स्टेट से अपने आप को अलग महसूस करते हैं। भाषा लिंक जोड़ता है। अगर आपको ये एहसास कब होता होगा ना, जब आप मान लो, मैं अपनी एक बात बता रहा हूँ, मैं कश्मीर गया हुआ था, ठीक ना, मुझे मैथिली आती है, तो कश्मीर गया हुआ था, वहाँ पे एक दुकानदार जो था ना, मतलब हम लोगों से हिंदी में बात कर रहा था, कुछ कुछ खरीद रहे थे हम लोग, मूंगफली अखरोट खरीद रहे थे, तो उसके घर से फ़ोन आ गया और वो उसने मैथिली में कहा, तो ऐसा नहीं था कि वो मुझे डिस्काउंट कर देता या कुछ ऐसा था, पर मुझे एक अजीब सी फीलिंग आई, मतलब एक एनर्जी होती है ना अंदर से, वो आ जाना कि चलो अपना आदमी यहाँ भी है, पूरा भारत एक ही है। मैं ये नहीं कह रहा कि वो हमारे दुश्मन थे या कुछ ऐसा, पर ऐसा लगने लगता है। तो भाषा काफ़ी कोरिलेट करता है। आपके साथ भी होता होगा जब आप दिल्ली या कहीं पे जाते होगे या किसी अपने दोस्त को देखते होगे या आपका जो रीजनल लैंग्वेज है उसमें कोई बात कर रहा है ना, तो आपके अंदर एक एनर्जी आ जाता है, मीन्स एक अलग चमक आ जाती है कि चलो ये भी अपना ही है। तो भाषा के आधार पे कभी भी देश को नहीं बांटना चाहिए, राज्य को नहीं बांटना चाहिए, ये गलत कर देता है आगे। तो अगर कभी इंटरव्यू में आपको इस टाइप के प्रश्न आए तो आप ऐसा लिख कह सकते हो। ओके, आगे दिया गया है धर आयोग ने धर आयोग के निर्णय की परीक्षा करने के लिए कांग्रेस कार्य समिति ने अपने जयपुर अधिवेशन में जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल और पट्टाभी सीतारमैया की एक समिति का गठन किया। इस समिति ने भाषाई आधार पर राज्य के पुनर्गठन मांग को खारिज कर दिया। पर याद रखिएगा, भाषाई आधार पर ही पहला राज्य बना था आंध्र प्रदेश, लेकिन वो सही नहीं है। ओके, नेहरू, पटेल एवं सीतारमैया समिति की रिपोर्ट के बाद मद्रास राज्य के तेलुगु भाषियों ने पोटी श्री रामुल्लू के नेतृत्व में आंदोलन प्रारंभ कर दिया। अंठावन दिन के अमरण अनशन के बाद 15 दिसंबर उन्नीस सौ बावन को रमालू की मृत्यु हो गई, जो इस अनशन पे बैठा हुआ था। रमालू की मृत्यु के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र, उस टाइम में ये थे नेहरू थे, जवाहरलाल नेहरू ने तेलुगु भाषियों के लिए पृथक आंध्र प्रदेश का गठन की घोषणा कर दी। 1 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी को आंध्र प्रदेश राज्य का गठन हो गया। यह राज्य स्वतंत्र भारत में भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य था। ओके, याद रखिएगा, भाषा के आधार पर बनने वाला, गठित होने वाला पहला राज्य कौन सा था? तो आंध्र प्रदेश था। उस समय आंध्र प्रदेश की राजधानी कहाँ थी? कर्नूल थी, कर्नूल। राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष फजल अली थे। राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष कौन थे? फजल अली, फजल अली। इसके अन्य सदस्य भी थे पंडित हृदयनाथ कुंजरू, पंडित हृदयनाथ कुंजरू और सरदार के एम पनिक्कर, सरदार के एम पनिक्कर। राज्य पुनर्गठन अधिनियम जुलाई उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में पास किया गया। राज्य पुनर्गठन अधिनियम जुलाई उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में पास किया गया। इसके अनुसार भारत में चौदह राज्य और छह केंद्र शासित प्रदेश स्थापित किए गए। राज्य पुनर्गठन आयोग उन्नीस सौ तिरपन में गठित हुआ। कब हुआ? उन्नीस सौ तिरपन में, उन्नीस सौ तिरपन। नवंबर उन्नीस सौ चौवन ईस्वी को कांग्रेस की सरकार ने अपनी सभी बस्तियां पुदुचेरी, यानम, चंद्रनगर और केरिकल को भारत को सौंप दिया। अट्ठाईस मई उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी को इस संबंध में संधि पर हस्ताक्षर हो गया। इसके बाद इन सभी को मिलाकर पांडिचेरी संघ राज्य क्षेत्र का गठन किया गया। पांडिचेरी संघ राज्य क्षेत्र का यूनियन टेरिटरी का गठन किया गया।
भारत सरकार ने 18 दिसंबर 1961 को गोवा, दमन व द्वीप की मुक्ति के लिए पुर्तगालियों के विरुद्ध कार्रवाई की और उन पर पूर्ण अधिकार कर लिया। बारहवें संविधान संशोधन द्वारा गोवा, दमन व द्वीप को प्रथम परिशिष्ट में शामिल करके भारत का अभिन्न अंग बना लिया गया। प्रश्न ये आ सकता है कि दमन और द्वीप को गोवा को भारत का अभिन्न अंग कब बनाया गया? 1961 में। बारहवां संविधान संशोधन इसी से संबंधित है। वर्तमान समय में भारत में, फिर गलत है यहाँ पे, 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश है। इन्हें ही संविधान की प्रथम अनुसूची में शामिल किया गया है। अब आगे है क्षेत्रीय परिषद। आगे एक लिस्ट दिया गया उसको हम पढ़ते हैं कुछ देर में। क्षेत्रीय परिषद, भारत में 5 क्षेत्रीय परिषद है। इनका गठन राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है और केंद्रीय गृह मंत्री और राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत केंद्रीय मंत्री क्षेत्रीय परिषद का अध्यक्ष होता है। जो केंद्रीय मंत्री होता है, राष्ट्रपति द्वारा जो मनोनीत केंद्रीय मंत्री होता है, वही इस क्षेत्रीय परिषद का अध्यक्ष होता है। संबंधित राज्यों के मुख्यमंत्री उपाध्यक्ष होते हैं, जो प्रतिवर्ष बदलते रहते हैं। यह राज्य या यह केंद्र राज्य संबंधों को सुधारने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। क्षेत्रीय परिषद को 1956 ईस्वी में राज्य पुनर्गठन अधिनियम के तहत स्थापित किया गया। अतः यह संवैधानिक निकाय है, किंतु यह संवैधानिक निकाय नहीं है। मतलब मूल संविधान में नहीं था, बाद में जोड़ा गया, तो संवैधानिक निकाय तो है किंतु संवैधानिक निकाय नहीं है। आगे पहला दिया गया यहाँ पे उत्तर क्षेत्रीय परिषद, पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, जम्मू कश्मीर राज्य तथा चंडीगढ़ एवं दिल्ली संघ राज्य क्षेत्र है। मध्य क्षेत्र परिषद में उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड और छत्तीसगढ़। पूर्वी क्षेत्रीय प्रदेश में बिहार, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, झारखंड, असम, सिक्किम, मणिपुर, त्रिपुरा, मेघालय, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम। पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद की बात करें तो गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, दमन एंड दीव और दादर तथा नगर हवेली संघ राज्य क्षेत्र है। दक्षिणी क्षेत्रीय परिषद में आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु और पुदुचेरी। और पूर्वोत्तर परिषद, छठा लास्ट पूर्वोत्तर परिषद है, इसका गठन संघीय अधिनियम पूर्वोत्तर परिषद अधिनियम 1971 द्वारा किया गया। यह 8 अगस्त 1972 को अस्तित्व में आया। इसके सदस्यों में असम, मणिपुर, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मेघालय, त्रिपुरा और सिक्किम सम्मिलित है। उन्नीस सौ चौरानवे में सिक्किम पूर्वोत्तर परिषद का आठवां सदस्य बना। इसके कार्य कुछ अतिरिक्त कार्य सहित वही हैं जो क्षेत्रीय परिषद के हैं। अच्छा, इसमें कुछ कुछ छूट गया, उसको पहले कंप्लीट करते हैं। यहाँ पे राज्य में गठित क्षेत्रीय परिषद में तो उत्तरी क्षेत्रीय का हेडक्वार्टर आपको कहाँ मिलेगा? नई दिल्ली। मध्य वाले का इलाहाबाद, पूर्वी वाले का मिलेगा कोलकाता, पश्चिमी क्षेत्र का मुंबई और दक्षिण क्षेत्र का चेन्नई। यहाँ एक लिस्ट दिया गया है राज्य का गठन कब किसका हुआ, तो एक बार ब्रीफली याद कर लो, क्योंकि उस दिन वो स्टेट डे मनाया जाता है, तो ये पूछा जाता है एग्जाम में। आंध्र, अच्छा भी पूछा गया था बिहार SSC वाले में कि म्यांमार कब स्वतंत्र हुआ था, तो 1971 में। तो ऐसे प्रश्न आजकल पूछे जा रहे हैं, तो याद रखिएगा।
आंध्र प्रदेश एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ तिरपन, जिस बार राज्य पुनर्गठन आयोग का स्थापना किया गया था। महाराष्ट्र एक मई 1960 और गुजरात एक मई 1960, दोनों एक ही साथ, महाराष्ट्र गुजरात, महाराष्ट्र गुजरात, महाराष्ट्र गुजरात एक मई उन्नीस सौ इकसठ, एक मई उन्नीस सौ इकसठ। महाराष्ट्र और गुजरात में मजदूर बहुत जाता है क्योंकि उस दिन एक मई को मजदूर दिवस मनाते हैं, तो महाराष्ट्र और गुजरात का 1960 में। नागालैंड एक दिसंबर, नागालैंड एक दिसंबर, नागालैंड एक दिसंबर, नागालैंड एक दिसंबर, ऐसे याद करो। नागालैंड जाओगे तो एड्स हो जाएगा एक दिसंबर, कैसे भी मतलब गलत नहीं लेगा लेना कोई, वैसे याद करने के लिए बोल रहा हूँ। नागालैंड एक दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ, उन्नीस सौ तिरसठ। हरियाणा एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ, हरियाणा एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ। हिमाचल प्रदेश पच्चीस जनवरी, हिमाचल प्रदेश पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ इकहत्तर हिमाचल प्रदेश। मेघालय इक्कीस जनवरी, मेघालय त्रिपुरा मणिपुर सबका एक ही दिन है, इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर। फिर से रिपीट करो, मेघालय मणिपुर त्रिपुरा, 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 इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर, इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर। आगे सिक्किम, सिक्किम का होता है छब्बीस अप्रैल, इक्कीस, सिक्किम का छब्बीस अप्रैल उन्नीस सौ पचहत्तर। मिजोरम का बीस फरवरी उन्नीस सौ सतासी, बीस फरवरी उन्नीस सौ सतासी। अरुणाचल प्रदेश का बीस फरवरी उन्नीस सौ सतासी को ही। गोवा का तीस मई उन्नीस सौ सतासी, गोवा का तीस मई उन्नीस सौ सतासी। छत्तीसगढ़ छब्बीसवां राज्य बना था, हालांकि ये सब भूल जाओ छब्बीसवां सत्ताईसवां, क्योंकि अब सब कुछ चेंज हो गया है। छत्तीसगढ़ एक नवंबर दो हज़ार को, उत्तराखंड नौ नवंबर दो हज़ार को, झारखंड पंद्रह नवंबर दो हज़ार को, तेलंगाना दो जून दो हज़ार चौदह। तो जैसे दो जून है ना, उस दिन मनाएंगे तेलंगाना दिवस। पंद्रह नवंबर को ये झारखंड दिवस, क्योंकि बिरसा मुंडा का भी जन्म हुआ था उसी दिन। अब देखो आगे जो लेसन है वो है भारतीय नागरिकता, इसको अब हम अगले वीडियो में कंप्लीट करेंगे। सेशन अगर अच्छा लग रहा हो तो लाइक और शेयर करना आपका काम है, अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करो। पसंद नहीं आ रहा तब तो कोई बात नहीं, डिसलाइक करो, पर कारण जरूर बताओ ताकि वीडियो को इम्प्रूव कर पाए। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।